वाश्तार दोस्तो मेरा ना में गरेश आप देख रहे हैं और तो मास्तर और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रोयल इनफिल्ड के दो स्क्रेमलर बाइक के बारे में जो की जल्दी आने वाले हैं हमारे सामने तो फिर दोस्तों अभी Royal Enfield ने 650 Twins को launch किया था और उसके बाद अब Royal Enfield हमें देने वाली है दो नई Scrambler Bikes जिनका नाम है Royal Enfield 350 और Royal Enfield 500 तो फिर ये दो बाइक के पास बहुत ही Sharpening features है जो कि मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा तो फिर दोस्तों ये जो बाइक है इसमें एक single seat आएगी और luggage carrier आएगा पीछे तो फिर जो की पीछे की पिलन seat है वो रिमूब कर दिया है और उसके जगह दे दिया है luggage carrier और दूसर इंक्लूड करते हैं colored frame जो की 350 में red के shed में होगी और 500 में green के shed में होगी आगे इसके पास आए जाता है अपूर्ड swift exhaust cannon sir और chrome fenders, dual purpose tires, rubber forks, gators और chrome finished rear view mirror housings तब ये सब लगे हुए हैं इस bike में थोड़े से powering feature से तरफ बढ़ लेता है तो फिर ये दो bike के पास मतलब ये दो bikes है न इलेक्ट्रे का counter parts है और इनके पास आ जाता है 346 cc single cylinder air pulled engine जो की बनाता है 19.8 bhp power और 28 nm टर्प को और जो उसकी range 2 पर model है उसमें आ जाएगा 499 cc air pulled single cylinder unit जो की power करता है 27.2 bhp power और 41.3 nm टर्प को जो के offer होगा हमें दोनों ही मिल जाते हैं एक 5 speed transmission से के साथ आते हैं और हम expect कर सकते है 350 और 500 को उनके पास आ सकते है front और rear disc brakes complete dual channel ABS जो की अब नए rules के नए safety regulations के सबसे compulsory कर दिया है इंडिया में और यह 2019 के first half में launch को सकती है यह bike यह bike सिर्फ limited edition version है तो फिर जल्दी लेट कब आके देखते हैं लेकिन ज्यादा इसके variance बनाए तो नहीं गए इतना ही इस bike के बारे मैं हाँ और बस इतना ही तो फिर बस आज की विडिव में इतना ही ता मुझे परनेड़े कि आपको